हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ मेघा और मैं आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको दिखाऊँगी कि मैं अपने ट्विंस बाबू के लिए oats ki recipe कैसे बनाती हूँ। तो चलिए फिर मैं आपको दिखा देती हूँ।
मैंने यहाँ पे एक कटोरी oats लिए हैं, अपने बाबू के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। उसके बाद मैंने कुछ सब्जियाँ ली थी जिसमें प्याज, दो टमाटर, दो लहसुन और एक हरी मिर्च। आप चाहें तो हरी मिर्च हटा भी सकते हैं। इन सभी सब्जियों को हमने बारीक काट लिया था और आप यहाँ पे और भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं जो भी आपके बाबू को पसंद हो। उसके बाद कढ़ाई में तेल डाला, तेल गर्म होने के बाद जीरा, उसके बाद थोड़ी सी हींग और जो हमने प्याज काट के रखा था उसको भी मिला देंगे। और प्याज को भूनने के बाद में जो लहसुन काटा था उसको भी मिला देंगे और दोनों को अच्छे से भून लेंगे। और प्याज और लहसुन भुनने के बाद में हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे बिल्कुल थोड़ा सा नमक, उसके बाद बिल्कुल थोड़ी सी मिर्ची, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा धनिया। और आप चाहें तो मिर्ची यहाँ पे हटा भी सकते हैं और बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालेंगे और फिर मसाले को अच्छे से भुनने देंगे। मिर्ची डालने से ये फ़ायदा होता है कि बाबू को थोड़ा बहुत तीखा खाने की भी आदत पड़ जाती है। और बिल्कुल थोड़ा सा टमाटर डालेंगे, यहीं पे जो हमने मिर्च काटी थी उसको भी मिला देंगे और अच्छे से टमाटर को भून लेंगे। टमाटर को भूनने के बाद में जो हमने oats लिए थे जो है उसको भी यहाँ पे हम मिला देंगे। और oats मिलाने के बाद में अच्छे से इसको धीमी गैस पे ही मिलाएँगे। मिलाने के बाद में हमने जो कटोरी में oats लिए थे उसी कटोरी से पानी डालेंगे। मैंने यहाँ पे लगभग तीन कटोरी पानी का यूज़ किया था। आप चाहे तो कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, जैसा आपके बाबू को पसंद हो, पतला या फिर गाढ़ा, उसी के अकॉर्डिंग पानी डालिए। उसके बाद हम जो है इसको लगातार चलाते रहेंगे और गैस को बना तो बहुत ज़्यादा तेज़ रखेंगे, ना ही बहुत ज़्यादा स्लो रखेंगे, ठीक रखेंगे, क्योंकि oats बहुत ही जल्दी बन जाते हैं, लगभग दो से तीन मिनट में बन जाते हैं, ठीक है। फिर हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। जब ये चलाते चलाते थोड़ा सा गाढ़े होने लगे, उसके बाद में हम गैस को बिल्कुल स्लो कर देंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं oats हमारे लगभग बन चुके हैं। उसके बाद हमने गैस बंद कर दी थी। अब मैं आपको इसको जो है परस के दिखाती हूँ। ये देखिए, आपको थोड़ा सा पास से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल रेडी हैं।
और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएँ ताकि मैं कोई भी नया video डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पे आए। सो थैंक यू फ्रेंड्स. और हाँ, अगर आपने मेरी mix dal ki recipe नहीं देखी है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उसको एक बार जरूर देखें। तो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले video में।